Hindu Dharm में सावन का महीना देवों के देव महादेव को समर्पित है। वैसे तो भगवान शिव को साल के सभी महीने ही प्यारे हैं, मगर सावन महीने से उनका खास लगाव है। भगवान विष्णु के चौमास के शयन के बाद इस महीने सृष्टि का संचालन स्वयं महादेव करते हैं, जिसके चलते Bholenath भक्तों की पुकार सुनने को सदैव तैयार रहते हैं। आज हम आपको इस सेगमेंट में शिव को समर्पित सावन माह के प्रमुख व्रत, त्योहार और तिथियों के बारे में बताएंगे। देवों के देव महादेव के प्रिय महीने सावन की शुरुआत 22 जुलाई 2024 से हो रही है, जो कि 19 अगस्त 2024 तक रहेगा। सावन में Bholenath की भक्ति करने वालों की अधूरी इच्छाएं पूरी होती हैं। इस महीने के खास दिनों में पूजा करने से भगवान Bholenath जल्द ही प्रसन्न होते हैं। तो आइए पहले जानते हैं सावन माह के सोमवार के बारे में। भगवान शिव को हफ्ते में सोमवार का दिन अत्यधिक प्रिय है। इस दिन पूजा करने से Bholenath भक्तों पर खास कृपा बरसाते हैं। इस बार सावन के कुल पाँच सोमवार पड़ रहे हैं, जो कि 22 जुलाई, 29 जुलाई, 5 अगस्त, 12 अगस्त और 19 अगस्त को हैं। इस पावन दिन में भगवान शंकर की सच्चे मन और विधि विधान से पूजा पाठ करने से भक्तों की हर मनोकामना पूरी होती है। अब बात मंगला गौरी व्रत की। मंगला गौरी का व्रत हर साल सावन मास के मंगलवार के दिन रखा जाता है। ऐसे में सावन में आने वाले सभी मंगलवार का विशेष महत्व होता है। इस व्रत को सुहागिन महिलाएं और कुंवारी कन्याएं दोनों ही रखती हैं। ये व्रत माता पार्वती को समर्पित है। इस बार ये सावन महीने में चार बार आएंगे, जो कि 23 जुलाई, 30 जुलाई, 6 अगस्त और 13 अगस्त को रखे जाएंगे। अब जानते हैं एकादशी व्रत के बारे में। कामिका एकादशी व्रत करने से भक्तों के सभी पाप धुल जाते हैं, उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस व्रत का महत्व इसलिए भी अधिक है क्योंकि इसे सावन माह में किया जाता है, जो भगवान शिव को समर्पित होता है। ये देवशयनी एकादशी के बाद पहली एकादशी है जिसमें भगवान विष्णु योग निद्रा में होते हैं। इस बार ये व्रत 31 जुलाई दिन बुधवार को पड़ रहा है।
सावन माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को पुत्रदा एकादशी किया जाता है। इस बार पुत्रदा एकादशी का व्रत 16 अगस्त दिन शुक्रवार को किया जाएगा। आइए अब जान लेते हैं प्रदोष व्रत के बारे में। Shravan मास में प्रदोष व्रत का भी विशेष महत्व है। एक अगस्त दिन गुरुवार को पहला प्रदोष व्रत रखा जाएगा, तो वही महीने का दूसरा प्रदोष व्रत 17 अगस्त दिन शनिवार को रखा जाएगा। मान्यता है कि सावन प्रदोष व्रत के दिन भगवान शिव की उपासना करने से साधक को रोग, दोष और सभी समस्याओं से मुक्ति प्राप्त हो जाती है। आइए अब जानें इस महीने की अमावस्या व पूर्णिमा के बारे में। सावन मास की अमावस्या 4 अगस्त दिन रविवार को मनाई जाएगी। इस दिन को हरियाली अमावस्या के रूप में मनाया जाता है, जो हरियाली तीज के तीन दिन पहले पड़ती है। इस दिन पेड़ पौधों को लगाने की प्राचीन परंपरा चली आ रही है। हिंदू धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन आम, आंवला, पीपल, what वृक्ष और नीम के पौधों को रोपने से देवता और पितृ प्रसन्न होते हैं। वहीं Shravan मास की पूर्णिमा 19 अगस्त 2024 को मनाई जाएगी। अब जानते हैं कल्कि और तुलसीदास जयंती के बारे में। भगवान विष्णु धरती पर नौ अवतार ले चुके हैं। अब उनका दसवां अवतार कल्कि होगा, जो कि धार्मिक ग्रंथों के अनुसार कलयुग में जन्म लेगा। लेकिन जन्म से पहले ही हर साल सावन माह के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि के दिन कल्कि जयंती मनाई जाती है। इस साल कल्कि जयंती 10 अगस्त दिन शनिवार को मनाई जा रही है। हर वर्ष सावन मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को तुलसीदास जयंती मनाई जाती है। 11 अगस्त दिन रविवार को तुलसीदास जयंती मनाई जाएगी। तुलसीदास जी ने रामचरितमानस, हनुमान चालीसा, संकट मोचन, हनुमाना अष्टक, हनुमान बाहुक आदि कई ग्रंथों की रचना की है। अब बात हरियाली तीज की। Panchang के अनुसार इस बार सावन माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि का आरंभ 6 अगस्त को रात सात बजकर बयालीस मिनट पर होगा। अगले दिन यानी 7 अगस्त 2024 को रात दस बजकर पाँच मिनट पर इसका समापन होगा। इसलिए उदया तिथि के अनुसार 7 अगस्त 2024 दिन बुधवार को ही हरियाली तीज मनाई जाएगी। अब बात Raksha Bandhan त्योहार की। इस साल 19 अगस्त 2024 को Raksha Bandhan मनाया जाएगा। Hindu Calendar के अनुसार शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि की शुरुआत 19 अगस्त को सुबह तीन बजकर चार मिनट पर शुरू होगी। वहीं इसके समापन की बात की जाए तो 19 अगस्त को मध्य रात्रि ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर समापन होगी।
ये Tyohar भाई बहन को स्नेह की डोर में बांधता है। इस दिन बहन अपने भाई के मस्तक पर टीका लगाकर रक्षा का बंधन बांधती है। सावन में महादेव को प्रसन्न करने के लिए सावन सोमवार के अलावा सावन प्रदोष व्रत, सावन शिवरात्रि, नाग पंचमी, हरियाली तीज बहुत महत्वपूर्ण दिन माने जाते हैं। इस दौरान माता पार्वती और Bholenath की आराधना करने वालों पर कभी संकट के बादल नहीं मंडराते। वैवाहिक जीवन में सुख मिलता है। कुंवारी लड़कियों की मनचाहा वर पाने की इच्छा पूरी होती है। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसे ही कंटेंट्स के लिए Shabd Sanchi को सब्सक्राइब और फॉलो करें। धन्यवाद।